नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मिठाई खाने का सभी का बहुत ज़्यादा मन करता है और मिठाई सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होती है। तो दोस्तों, आज आपके लिए लेके आए हैं हम बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट, आपको अब मार्केट में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, घर में ही बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बना करके खा सकते हैं और बिना मावा की, बिना सूजी की बहुत ज़्यादा टेस्टी होगी। और दोस्तों, वीडियो पूरा एंड तक देखना, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिए। तो बनाने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिया है दोस्तों एक गिलास दूध से हम 1 किलो बर्फ़ी बनाएंगे। दोस्तों, ये सबसे सीक्रेट तरीका है बनाने का। अगर ये तरीका जान जाएंगे तो आप मावा की मार्केट की Barfi खाना भूल जाएंगे। तो 1 गिलास दूध में मैंने डाल दिया है एक जो छोटा वाला, जो मैंने चीनी जितनी आप मीठे, जो मिठाई में जितना मीठा आप डालना चाहते हैं ना, उतना मैंने इसमें मीठा डाल दिया है। और मीठा डालने के बाद में हम इसको अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने लिया है मिल्क पाउडर, और ये मिल्क पाउडर आपको मार्केट में बिल्कुल इजी तरीके से मिल जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मिल्क पाउडर लेने के बाद में हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इसको मिक्स करने में हमें 2 मिनट का वक्त लग जाएगा, क्योंकि इसमें एक भी लम्स नहीं होने चाहिए मिक्स करने में। और दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर, लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और मैंने दोस्तों नई नई जो हमारी वीडियो होती है ना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, तो आप वहां जा कर के भी हमारी नई नई वीडियो देख सकते हैं। और हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। तो देख सकते हैं अच्छे से मिक्स होने लगा है। और इसमें जो हमारा दूध था वो बिल्कुल ठंडा था, बिल्कुल भी गर्म नहीं था दूध। और दोस्तों, मीठा खाने के बाद में मीठा खाने का बहुत ज़्यादा मन करता है सभी को। तो ये मिठाई आप एक हफ्ते के लिए रख देंगे तो ख़राब भी नहीं होगी और आपको मार्केट जाने की या मावा की मिठाई बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उससे भी कई गुना ज़्यादा टेस्ट आएगा इस मिठाई के अंदर। तो देख सकते हैं ये बिल्कुल मेल्ट होने लगा है। तो ये अच्छे से मेल्ट होने लगा है, देख सकते हैं बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं दिख रहे हैं जो मैंने मिल्क पाउडर इसमें डाला है। तो ये देख सकते हैं मैंने इसको गैस के ऊपर रख दिया है। तो अब इसको हमें कंटिन्यू इसी टाइप से चलाते रहना है ताकि इसकी जो मलाई है ना वो साइडों में चिपकना स्टार्ट हो जाती है। तो हमें बिल्कुल भी नहीं चिपकाना है मलाई को। तो इस तरीके से हमें कंटिन्यू ही इसको मिक्स करते रहना है।
तो देख सकते हैं इस तरीके से हमें कंटिन्यू इसको मिक्स करते रहना है। और आपकी जब भी ये मलाई साइडों में लगे तो आपको बार बार इसको निकालते रहना है, नहीं तो इसकी मोटी सारी लेयर बन जाएगी, आप नहीं निकालेंगे तो। और हमें इसको कंटिन्यू चलाते रहना है। और आप इस टाइम में दोस्तों गैस का फ्लेम बिल्कुल फुल रख सकते हैं। तो ये देख सकते हैं जो मिठाई का हमारा बैटर था वो पहले से बहुत ज़्यादा गाढ़ा होने लगा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये और भी जैसे जैसे पकना स्टार्ट होगा वैसे वैसे ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा बैटर। तो मैं आपको इसमें पूरी जानकारी दूंगी वीडियो में कि आपको किस तरीके का बैटर चाहिए इस मिठाई के अंदर। मिठाई के लिए जो परफेक्ट बने, बिल्कुल भी रबड़ की तरह थोड़ी चिपचिपी हो जाती है वैसे बिल्कुल भी नहीं रखनी है। तो ये देख सकते हैं बहुत ज़्यादा गाढ़ा होने लगा है। तो हमारा बैटर इस तरीके का हो चुका है और इस साइडों से बहुत ही गर्म है। तो ये देख सकते हैं थोड़ा सा इस तरीके का कलर हो चुका है मिठाई का। तो यहाँ पे मैंने लिया है ये डिब्बा, तो इसमें हम थोड़ा सा लगा लेते हैं घी, क्योंकि मैंने इसके ऊपर बटर पेपर का यूज किया है, क्योंकि इससे बहुत ही ईजी तरीके से जो मिठाई है वो निकल जाएगी। और अब हम जो मिठाई का बैटर है उसको अब हम इसमें डाल देते हैं और बिल्कुल परफेक्ट तरीके से सेट कर लेंगे मिठाई को। तो इस तरीके से हम इसको बिल्कुल ईजी तरीके से सेट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से मिठाई बनाएंगे तो आप मावे की मिठाई बाहर के बाहर से जो मिठाई मार्केट से लेके आते हैं वो खाना भूल जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही बिल्कुल परफेक्ट बनेगी और सिर्फ एक गिलास से ही आप बना सकते हैं ये। और दोस्तों मीठा खाने का तो सभी को मन करता है, तो इस तरीके से हम इसको बिल्कुल ऊपर से चिकना कर लेंगे ताकि ये बहुत ही परफेक्ट तरीके से सेट हो हमारी मिठाई। तो आप किसी भी बर्तन में, किसी भी डिब्बे में, किसी भी चीज़ में इसको आप जमा सकते हैं, सेट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट तरीके से मिठाई को अच्छे से सेट भी कर लिया है। देख सकते हैं बिल्कुल ऊपर से चिकनी होनी चाहिए इस तरीके की, ताकि जब मिठाई कटे बने तो बहुत ही परफेक्ट बने कटे। तो ये लीजिए हमारी बिल्कुल एकदम चिकनी हो चुकी है। ये देख सकते हैं मिठाई हमारी बिल्कुल चिकनी हो चुकी है ये, और ये परफेक्ट तरीके से सेट भी हो चुकी है, देख सकते हैं। तो मैंने इसको आधे घंटे के लिए रख दिया था, तो ये आधे घंटे में ही बिल्कुल परफेक्ट तरीके से सेट हो चुकी है। तो अब इसका हम ऊपर से पन्नी जो पोलो जो मैंने बटर पेपर का यूज किया था, बटर पेपर हम निकाल देते हैं इस तरीके से।
तो इस तरीके से हम इसको उल्टा जो हमारे नीचे का हिस्सा है वो मिठाई का निकाल लेते हैं। तो ये देख सकते हैं कितनी इजी तरीके से, कितनी अच्छी तरीके से मिठाई सेट हुई है। तो अब इस पे दोस्तों हमें चांदी का वर्क लगाना है इस तरीके से, ताकि इसका जो लुक है और भी अच्छा लगे और खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगे मिठाई। तो इस तरीके से हम पूरी मिठाई पे चांदी का वर्क लगा देंगे। तो ये लीजिए, चांदी का वर्क भी लग चुका है। तो मैंने पूरी मिठाई पे चांदी का वर्क लगा दिया है। तो अब इसको हम किस तरीके से काटना है ये भी हम देखते हैं। तो अब हम काटना स्टार्ट कर देते हैं मिठाई को। तो सबसे पहले तो इस तरीके से हम साइड की जो किनारी है वो हम निकाल देते हैं। और अब हम इस तरीके से इसको लंबे पीसेस में कट करेंगे। तो आपको कटने से अंदाज़ा लग रहा होगा कि मिठाई अंदर से कितनी सॉफ्ट तैयार हुई है। तो इस तरीके से हम इसकी लंबे पीसेस में कट कर लेते हैं, देख सकते हैं। तो ये लीजिए, हमारी बहुत ही प्यारी सी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी मिठाई बन करके तैयार हो चुकी है। तो देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है ये मिठाई और देखते ही खाने का मन कर रहा है दोस्तों। इस तरीके से आप बनाएंगे तो घर में ही बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बना करके तैयार कर सकते हैं। आपको मार्केट जाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो मैंने यहाँ पे प्लेट ली है सर्व करने के लिए। तो प्लेट में हम मिठाई को सर्व कर लेते हैं। तो ये लीजिए, हमारी मार्केट से भी ज़्यादा स्वादिष्ट मिठाई बन करके तैयार हो चुकी है दोस्तों। इस तरीके से आप ये मिठाई बनाएंगे तो सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट बनी है ये। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।